Hello everyone, welcome to SUCCESS WITH RAI ACADEMY। 13 August 2021 के Dainik Jagran के राष्ट्रीय संस्करण को आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे जो मेन हेडिंग है आज पेज में, फर्स्ट पेज में, वो है कि पहले दिन से ही संसद ठप करने का मन बना चुका था विपक्ष। देखिए, जिस तरीके से ये जो मानसून सत्र था वो पूरी तरीके से हंगामे की भेंट चढ़ गया, उसके लिए अब जो गवर्नमेंट है वो सिर्फ और सिर्फ विपक्ष को जिम्मेदार मान रही है। उन्होंने ऐसा माना है कि किसी भी तरह से उन्होंने कार्रवाई नहीं करने दी, जबकि ये मानसून सत्र उनके द्वारा ही, यानी कि उनके कहने के मुताबिक ही बुलाया गया था। वैसे मानसून सत्र होता है, लेकिन उनसे सहमति लेने के बाद एक सर्वदलीय बैठक की गई थी जिसमें ये सहमति बनी थी कि जो संसद, मानसून संसद सत्र है उसको सुचारू रूप से चलने दिया जाएगा। लेकिन हुआ उसका उल्टा, विपक्ष ने और ख़ास तौर पर कांग्रेस ने इस मानसून सत्र को नहीं चलने दिया। आपको पता होगा कि संसद के तीन सत्र होते हैं। एक होता है बजट सत्र, दूसरा होता है मानसून सत्र और तीसरा होता है शीतकालीन सत्र। तो जो बजट सत्र होता है वो फरवरी से मार्च तक चलता है और मानसून सत्र जुलाई से अगस्त तक चलता है और शीतकालीन सत्र जो है वो नवंबर से दिसंबर तक चलता है। तो इस तरीके से तीन सत्र होते हैं। शोर शराबे व हुड़दंग की घटनाओं के बीच संसद का मानसून सत्र तय समय से दो दिन पहले ही समाप्त हो चुका है और सत्ता पक्ष व विपक्ष एक दूसरे पर ठीकरा फोड़ने, फोड़ रहे हैं। सरकार का आरोप है कि विपक्ष पहले दिन से ही सत्ता को, सत्र को ठप करने का मन बना चुका था, फिर भी बार-बार समझाने की कोशिश की गई, नेताओं से संपर्क साधे गए, लेकिन विपक्ष ने विरोध के क्रम में शीशा तोड़ा, सदन में के मेज पर चढ़े, वीडियो बनाने लगे, धक्का मुक्की करने, ऐसी कई घटनाएं हुई जिन जो संसद की मर्यादा को तार-तार करती है। गुरुवार को जहां विपक्ष ने सरकार को घेरा, वहीं सरकार के आठ मंत्रियों पीयूष गोयल, मुख्तार अब्बास नकवी, प्रहलाद जोशी, भूपेंद्र यादव, धर्मेंद्र प्रधान, अनुराग ठाकुर, मुरलीधरन व अर्जुन राम मेघवाल ने आरोपों को न सिर्फ खारिज किया बल्कि यह साबित करने का प्रयास किया कि विपक्ष ने संसदीय मर्यादाओं को कुचलने का किस तरीके से काम किया है। नेक्स्ट न्यूज, हिंसा रोकने पर तालिबान को सत्ता में हिस्सेदारी का प्रस्ताव। देखिए, अफगानिस्तान के जो राष्ट्रपति हैं अशरफ गनी, उन्होंने तालिबान को एक प्रस्ताव भेजा है कि वो आम जनता को या फिर जो सैनिक हैं उनका भी खून खराबा ना करें, उसके एवज में उन्हें सत्ता में, अफगानिस्तान की सत्ता में भागीदारी दी जाएगी। क्योंकि अफगानिस्तान कहीं ना कहीं इसमें कमज़ोर पड़ता जा रहा है, उसके कई प्रांतों पर तालिबान कब्जा करता जा रहा है। अब इसमें काबुल की तरफ अब पूरी तरीके से तालिबान बढ़ रहा है।
दस प्रांतीय राजधानियों पर कब्जा पहले ही तालिबान कर चुका है। Media outlet A R Y news ने बताया है कि गनी के नेतृत्व वाली अफगानिस्तान सरकार ने सत्ता के बंटवारे के सौदे की पेशकश की है, जिसमें उसने तालिबान से नागरिकों पर हमले रोकने के लिए कहा है। अफगान विदेश मंत्रालय ने कहा है कि सरकार ने कतर के दोहा में चल रही बैठक के दौरान तालिबान के क्रूर हमलों पर गंभीर चिंता जताई है। इन हिंसक घटनाओं के कारण देश में युद्ध, अपराध, मानवाधिकारों का उल्लंघन व भारी तबाही हुई है। बैठक में अमेरिका, रूस, चीन व पाक शामिल थे। बैठक का उद्देश्य अंतर अफगान शांति वार्ता को फिर समर्थक तरीके से शुरू करना था। नेक्स्ट न्यूज है कि कक्षा में स्थापित नहीं हो सका इसरो का निगरानी उपग्रह। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी इसरो के भूस्थिर कक्षा से पृथ्वी की निगरानी करने वाले पहले उपग्रह satellite G I A sorry G I S A T one या ई ओ एस थ्री को की लॉन्चिंग का जो मिशन था वो गुरुवार को पूरा नहीं हो सका। श्रीहरिकोटा स्थित सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से प्रक्षेपण के बाद G S L V F one rocket ने दो चरण सफलतापूर्वक पूर्ण किए, लेकिन पांचवें मिनट के बाद क्रायोजेनिक इंजन के चरण में तकनीकी गड़बड़ी आ गई। क्रायोजेनिक इंजन से आंकड़े मिलना बंद हो गए। इसके कुछ देर बाद इसरो ने मिशन पूरा नहीं होने की घोषणा कर दी। तो यहाँ पर जानने के लिए हमारे लिए दो तीन चीज़ें हैं। सबसे पहले हम जानते हैं इसरो के बारे में, यानी कि इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। ये भारत का एक अंतरिक्ष संस्थान है, आप कह सकते हैं, जिसका मुख्यालय बेंगलोर में है। इस संस्था में लगभग सत्रह हजार कर्मचारी और वैज्ञानिक कार्य करते हैं। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन की स्थापना पंद्रह अगस्त 1969, उन्नीस सौ उनहत्तर को हुई थी। के सिवन इसके अध्यक्ष हैं। उसके बाद यहाँ पर हमें देखना है G I S A T, G I S A T इसका फुल फॉर्म क्या होता है? इसका फुल फॉर्म होता है geo imaging satellite. Geo imaging satellite इसका फुल फॉर्म होता है। और उसके बाद हमने एक और टर्म देखा यहाँ पर E O S, E O S three. तो ये ई ओ एस का फुल फॉर्म जान लेते हैं, अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट। इसका फुल फॉर्म होता है observe sorry earth observation satellite, इसका फुल फॉर्म होता है। नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं।
महिला स्वयं सहायता समूहों को के लिए दोगुनी हुई ऋण सीमा। अभी तक इन्हें ऋण जो मिलता था वो 10 लाख का मिलता था, अब उसे बढ़ाकर 20 लाख कर दिया गया है। तो सबसे पहले हम महिला स्वयं सहायता समूहों के बारे में जानते हैं कि जो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स की जो महिलाओं को सशक्त बनाना है और उनके बीच नेतृत्व कौशल का विकास करना है। सशक्त महिलाएं ग्राम सभा और चुनावों में अधिक सक्रिय रूप से भाग लेती हैं। सरकारी योजनाओं के अधिकांश लाभार्थी कमजोर और हाशिए के समुदायों से हैं और इसलिए सेल्फ हेल्प ग्रुप के माध्यम से उनकी भागीदारी सामाजिक न्याय सुनिश्चित करती है। महिला स्वयं सहायता समूहों की ऋण सीमा को सरकार ने बढ़ाकर दोगुना कर दिया है। महिला स्वयं सहायता समूहों से बातचीत में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उनकी तारीफ करते हुए कहा कि पिछले छह सात वर्षों के भीतर ही देश में ऐसे समूहों की संख्या में तीन गुना से अधिक की वृद्धि हुई है। महिला उद्यमियों के लिए 1600 करोड़ रुपए की धनराशि जारी करते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि महिला स्वयं सहायता समूहों को अब तक जहां 10 लाख रुपए का ऋण मिलता था उसे बढ़ाकर 20 लाख रुपए कर दिया गया है। नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं। एक सौ बावन पुलिस अधिकारियों को गृह मंत्री मेडल। आपराधिक मामलों की जांच में उत्कृष्ट व उच्च पेशेवर मानकों को बनाए रखने के लिए देश के एक सौ बावन पुलिस अधिकारियों को वर्ष 2021 के केंद्रीय गृह मंत्री पदक से सम्मानित करने का फैसला लिया गया है। इसमें दिल्ली पुलिस के इंस्पेक्टर सतीश चंद्र शर्मा, जो मरणोपरांत, उनका नाम शामिल है। पुरस्कार की शुरुआत वर्ष 2018 में की गई थी। पिछले साल यह पुरस्कार 121 पुलिस अधिकारियों को प्रदान किया गया था। यह गृह मंत्रालय के एक बयान में बताया गया कि उत्कृष्ट जांच के लिए केंद्रीय मंत्रिमंडल मेडल 2021 पाने वालों में 28 महिला पुलिस अधिकारी भी शामिल हैं। पुरस्कार पाने वालों में सीबीआई के 15, मध्य प्रदेश व महाराष्ट्र पुलिस के ग्यारह ग्यारह, उत्तर प्रदेश के 10, केरल व राजस्थान के नौ नौ, तमिलनाडु के 8, बिहार के 7, गुजरात, कर्नाटक व दिल्ली के 6 पुलिस अधिकारी शामिल हैं। तेलंगाना के 5, असम, हरियाणा, उड़ीसा व बंगाल के 4, जबकि शेष अन्य राज्य केंद्र शासित प्रदेशों के पुलिस अधिकारियों को भी पुरस्कार से नवाजा जाएगा। नेक्स्ट न्यूज़ है बिजनेस पेज से। बिजनेस पेज में पहली न्यूज़ है इकोनॉमी की रिकवरी को लेकर सरकार प्रतिबद्ध, ये स्टेटमेंट दिया है वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने।
वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने कहा है कि अर्थव्यवस्था की रिकवरी के लिए सरकार प्रतिबद्ध है और इस दिशा में सभी जरूरी कदम उठाने की तैयारी है। उन्होंने कहा है कि अर्थव्यवस्था मजबूत होती दिख रही है और कोरोना काल में सरकार की तरफ से जो कदम उठाए गए हैं उसके नतीजे भी दिख रहे हैं। उद्योग संगठन सीआईआई की तरफ से आयोजित कार्यक्रम में उद्यमियों के साथ संवाद में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने बताया कि इस वर्ष शुरुआती पांच महीने में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश में सैंतीस फीसदी की बढ़ोतरी हुई है। जुलाई के आखिर में देश का विदेशी मुद्रा भंडार 620 अरब डॉलर के रिकॉर्ड स्तर को पार कर गया। तो यहाँ पर तीन चीजें हमें जानना है। पहला है सीआईआई के बारे में, उसके बाद एफडीआई के बारे में और विदेशी मुद्रा भंडार के बारे में। तो सबसे पहले हम सीआईआई के बारे में जानते हैं। कन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री, जिसे हम भारतीय उद्योग परिसंघ भी कहते हैं, इसकी स्थापना अठारह सौ पिचानवे में अठारह सौ पिचानवे में की गई थी और भारत की एक गैर सरकारी, गैर लाभ उद्योग नेतृत्व तथा उद्योग प्रतिबंधित संगठन है ये। यह भारत की औद्योगिक विकास प्रक्रिया में एक सक्रिय भूमिका निभाता है। अब जानते हैं हम प्रत्यक्ष विदेशी निवेश के बारे में। उससे पहले और भी जान लीजिए कि भारतीय उद्योग परिसंघ जो है वो सलाहकार और परामर्श संबंधी प्रक्रियाओं के माध्यम से भारत के विकास, उद्योग, सरकार और नागरिक समाज के बीच साझेदारी के लिए अनुकूल वातावरण बनाने का काम करता है। सीआईआई का मेन कार्य ये होता है। और इसमें आपको ये बताया ही जा चुका है कि अठारह सौ पचानवे में इसकी स्थापना हुई थी। उसके बाद अब हम जानते हैं कि प्रत्यक्ष विदेशी निवेश क्या होता है। तो किसी एक देश की कंपनी किसी दूसरे देश में जब निवेश करती है तो उसे प्रत्यक्ष विदेशी निवेश कहा जाता है। प्रत्यक्ष विदेशी निवेश ऐसे निवेश से निवेशकों को दूसरे देश की उस कंपनी के प्रबंधन में कुछ हिस्सा मिल जाता है जिसमें उन्हें पैसा लगाना है। जैसे मान लीजिए कि अमेरिका की किसी कंपनी को इंडिया में कोई कारोबार करना है तो वो एफडीआई के माध्यम से कर सकती है। जैसे कि एग्जांपल लेते हैं डाबर का, तो वो डाबर में एफडीआई के तहत कुछ हिस्सेदारी उसकी खरीद खरीद लेगी। अगर हम देखें तो जो प्रत्यक्ष विदेशी निवेश है इसकी शुरुआत उन्नीस सौ इक्यानवे के आर्थिक संकट के मद्देनजर आर्थिक उदारीकरण के रूप में शुरू किया गया था, जिसके बाद देश में एफडीआई में तेजी से वृद्धि हुई। ऐसे में दो आम मार्ग हैं जिनके माध्यम से भारत को विदेशी प्रत्यक्ष मिल सकता है।
अब विदेशी जो निवेश है, अर्थात भारत के बाहर के निवासी व्यक्तियों द्वारा भारतीय कंपनियों की पूंजीगत लिखतों में तथा किसी एलएलपी की पूंजी में प्रत्यावर्तनीय आधार पर किया गया निवेश ही प्रत्यक्ष विदेशी निवेश कहलाता है। ये दो प्रकार से होते हैं, यानी कि जो विदेशी निवेशक होते हैं वे दो प्रकार से निवेश कर सकते हैं। एक होता है प्रत्यक्ष विदेशी निवेश और दूसरा होता है विदेशी पोर्टफोलियो निवेश, यानी कि एफपीआई। एक होता है एफडीआई और एक होता है एफपीआई। अब एफपीआई के बारे में भी जान लीजिए। विदेशी विदेशी पोर्टफोलियो निवेश किसी भी दूसरे देश की परियोजना या कंपनियों में किया जाने वाला निवेश ही एफडीआई और एफपीआई कहलाता है। उसके बाद हमें जानना था विदेशी मुद्रा भंडार के बारे में। देखिए, विदेशी मुद्रा भंडार किसी भी देश के केंद्रीय बैंक द्वारा रखी गई धनराशि या अन्य परिसंपत्तियां हैं ताकि जरूरत पड़ने पर वह अपनी देनदारियों का भुगतान कर सके। इस तरह की मुद्राएं केंद्रीय बैंक जारी करता है। साथ ही सरकार और अन्य वित्तीय संस्थानों की तरफ से केंद्रीय बैंक के पास जमा किए गए राशि ही ये विदेशी मुद्रा कहलाती है। विदेशी मुद्रा का आरक्षित भंडार दरअसल सही मायने में वे केवल विदेशी मुद्रा जमा राशि और केंद्रीय बैंक तथा मौद्रिक अधिकारियों के पास सुरक्षित बॉन्ड है। हालांकि लोकप्रिय व्यवहार में आमतौर पर इस शब्द में साधारणतः विदेशी मुद्रा और सोना, एसडीआर एवं आईएमएफ की आरक्षित भंडार की अवस्थितियां शामिल है। उसके बाद अब आर्टिकल में आगे देखते हैं कि पिछले वर्ष सितंबर से अक्टूबर सितंबर अक्टूबर से लेकर अब तक के कर्ज के रूप में पाँच लाख करोड़ रुपए इकोनॉमी में डाले गए हैं। पिछले कुछ समय के दौरान निर्यात भी बढ़ रहा है, लोगों का बाजार में भरोसा बढ़ रहा है और शेयर बाजारों में निवेश के लिए हर महीने तीन लाख नए डीमेट अकाउंट खोले जा रहे हैं। सीतारमण ने बताया कि अर्थव्यवस्था को मजबूत बनाने के लिए कई मोर्चे पर काम किया जा रहा है। टैक्स की वसूली बढ़ रही है। इस वजह से सभी राज्यों को इस वर्ष समय पर जीएसटी क्षतिपूर्ति का भुगतान हो जाएगा। संसद के चालू सत्र में फैक्टरिंग बिल, इंश्योरेंस बिल और रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स हटाने के लिए बिल पारित किए गए हैं। तो यहाँ पर हमें तीन और बिल मिले जानने के लिए, यानी कि जिनके बारे में हम जानेंगे। सबसे पहले हम जानते हैं फैक्टरिंग बिल। ये फैक्टरिंग बिल क्या होता है? देखिए, फैक्टरिंग व्यवसाय ऐसा व्यवसाय है जहां एक इकाई एक निश्चित राशि के लिए किसी अन्य इकाई की प्राप्त प्राप्त राशि का अधिग्रहण कर लेती है।
प्राप्त और ये सुरक्षा के विरुद्ध बैंक द्वारा प्रदान की जाने वाली क्रेडिट सुविधाओं को फैक्टरिंग व्यवसाय नहीं माना जाता है। इस व्यवसाय में एक बैंक, एक पंजीकृत गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनी या कंपनी अधिनियम के तहत पंजीकृत कोई भी कंपनी शामिल हो सकती है। उसके बाद जो ये बिल संशोधन है, इसमें फैक्टरिंग बिजनेस को असाइनमेंट के जरिए असाइनर के रिसीवेबल्स के अधिग्रहण के तौर पर परिभाषित करता है। फैक्टर्स का रजिस्ट्रेशन एक्ट के अंतर्गत भारतीय रिजर्व बैंक के साथ रजिस्टर किए बिना कोई कंपनी फैक्टरिंग बिजनेस नहीं कर सकती है। उसके बाद इंश्योरेंस बिल, ये इंश्योरेंस बिल क्या होता है? देखिए, विद इंश्योरेंस जो बिल है उसके उद्देश्य एवं कारणों में कहा गया है कि सार्वजनिक क्षेत्र की बीमा कंपनियों में अधिक निजी भागीदारी का उपबंध करने, बीमा पहुंच में वृद्धि करने, सामाजिक संरक्षण एवं पॉलिसी धारकों के हितों को बेहतर रूप से सुरक्षित करने तथा अर्थव्यवस्था की तीव्र वृद्धि में अंशदान करने के लिए अधिनियम के कुछ उपबंधों का संशोधन करना ही इंश्योरेंस बिल में चेंजमेंट है। उसके बाद रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स, ये हम पिछले कई वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। फिर भी भारत सरकार ने 2012 के बजट में रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स लागू किया था, जिसके तहत उन्नीस सौ बासठ, नाइनटीन सिक्सटी टू के बाद किसी भी विलय और अधिग्रहण पर टैक्स देना अनिवार्य कर दिया गया। यदि कंपनी की संपत्ति भारत में स्थित है तो जो ये रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन का मामला बनता है, यह मामला अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता अदालत के समक्ष लंबित था, जिस पर अदालत ने अपना फैसला सुनाया है। अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता अदालत ने भारत सरकार को यह भी कहा कि कंपनी का जो फंड सरकार के पास है वह ब्याज सहित कंपनी को वापस किया जाना चाहिए। यानी कि जैसे अधिग्रहण 2013 में हो रहा है और या फिर कोई अधिग्रहण अभी हाल फिलहाल में हुआ है, तो जो बकाया है उसको भी उसके पहले से जो टैक्स है या फिर कमियां हैं या फिर जो बकाया है उस पर से लिया जाएगा। इससे क्या होता था कि भारत की साख विदेशों में काफ़ी गिरी थी, जिससे कंपनियां यहां पर अधिग्रहण करने से पीछे हट रही थी। चालू वित्त वर्ष में विनिवेश तेजी से बढ़ रहा है। इस साल एयर इंडिया, बीपीसीएल, कॉनकोर जैसी कंपनियों के विनिवेश का काम पूरा हो जाएगा। वहीं सार्वजनिक कंपनियों की संपदा के मौद्रीकरण के प्रयास तेज किए जा रहे हैं। इससे उद्यमियों को सरकारी कंपनियों की बेकार पड़ी जमीन मिलेगी।
तो यहाँ पर विनिवेश के बारे में जान लेते हैं। देखिए, सार्वजनिक उपक्रमों में सरकार की हिस्सेदारी बेचने की प्रक्रिया विनिवेश या डिसइन्वेस्टमेंट कहलाती है। कई कंपनियों में सरकार की काफ़ी हिस्सेदारी है। शेयर बाजार में अपने हिस्से के शेयर की बिक्री का ऑफर जारी कर सरकार खुदरा और संस्थागत निवेशकों को उस पीएसयू में निवेश करने के लिए आमंत्रित करती है। तो अब जब आमंत्रित करती है यानी कि अपनी हिस्सेदारी बेचती है तो वो तो निजीकरण हुआ ना। लेकिन अगर हम देखें तो विनिवेश और निजीकरण में अंतर को किस तरीके से हम डिफाइन कर सकते हैं, तो निजीकरण जो है वो सार्वजनिक क्षेत्र के स्वामित्व के हस्तांतरण की प्रक्रिया है जो निजी क्षेत्र के लिए है। विनिवेश एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें कोई संगठन या सरकार उन संपत्तियों को बेचती है या उनका परिसमापन करती है जिनका वह मालिक है। वित्तीय सहायता प्रदान करना और चिंता की दक्षता को बढ़ाना, ये विनिवेश और निजीकरण में अंतर है। नेक्स्ट न्यूज़ पर आते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है कि सभी भारतीयों को चार वर्षों में इंटरनेट से जोड़ेंगे चंद्रशेखर। अभी चंद्रशेखर हैं हमारे इलेक्ट्रॉनिक्स व आईटी राज्य मंत्री राजीव चंद्रशेखर। उन्होंने कहा है कि 2025 तक सभी भारतीयों को इंटरनेट से जोड़ने का लक्ष्य रखा गया है। यह काम मुख्य रूप से ब्रॉडबैंड इंटरनेट के माध्यम से किया जाएगा। उन्होंने कहा कि कारोबार में आसानी के लिए साइबर कानून को आसान बनाया जा रहा है और क्वांटम कंप्यूटिंग और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जैसी उच्च तकनीक पर फोकस किया जा रहा है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर जान लेते हैं क्वांटम कंप्यूटिंग क्या है और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या है। देखिए, आज के समय में अगर कंप्यूटर हमारे जीवन का एक अहम हिस्सा बन चुका है तो आज कोई भी क्षेत्र हो, चाहे वो एजुकेशन हो, बिजनेस हो, मेडिकल लाइन हो, कोई ऐसी जगह नहीं है जहाँ पर कंप्यूटर का इस्तेमाल ना होता हो। तो आजकल कंप्यूटर और उसका कंप्यूटर का साइज़ छोटा होता जा रहा है और क्षमता बढ़ती जा रही है। आपने देखा होगा कि आपके मोबाइल, जो आप मोबाइल यूज़ करते हैं उसमें भी जो चिप होती है वो 2010 में एक जीबी की होती थी, वही चिप उतनी ही आकार में आज आपको एक टेराबाइट की मिल रही है। तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि टेक्नोलॉजी कितनी तेज़ी से आगे बढ़ रही है। हालांकि जब से कंप्यूटर बने हैं तब से वह और भी पावरफुल बनते जा रहे हैं, लेकिन फिर भी जिन कंप्यूटर्स को आज आप इस्तेमाल कर रहे हैं उनकी कुछ लिमिटेशंस होती हैं, जैसे कि इसको और पावर कंजम्पशन आज बहुत सारी कंपनियां जैसे गूगल और आईबीएम, क्वांटम फिजिक्स का इस्तेमाल करके ऐसे कंप्यूटर बना रही है जिसे आप भविष्य का कंप्यूटर कह सकते हैं।
उसके बाद आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, देखिए सरल शब्दों में अगर समझें तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का अर्थ है एक मशीन में सोचने, समझने और निर्णय लेने की क्षमता का विकास करना। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को कंप्यूटर साइंस का सबसे उन्नत रूप माना जाता है और इसमें एक ऐसा दिमाग बनाया जाता है जिसमें कंप्यूटर सोच सके। कंप्यूटर का ऐसा दिमाग जो इंसान की तरीके सोच सके, उसे ही आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बोला जाता है। उद्योग संगठन सीआईआई के कार्यक्रम में चंद्रशेखर ने बताया कि अगले तीन से पांच वर्षों में पांच हजार करोड़ रुपए टर्नओवर की 500 से 600 कंपनियां होंगी, जबकि अभी इनकी संख्या मात्र 25 है। उन्होंने निजी क्षेत्र में इनोवेशन पर फोकस करने का आग्रह करते हुए कहा कि भरोसेमंद और किफायती टेक्नोलॉजी कंपनी ही सप्लाई चेन का हिस्सा बन सकती हैं। अब नेक्स्ट पेज पर आते हैं। नेक्स्ट पेज है हमारा एडिटोरियल पेज। तो आर्टिकल पेज में जो पहला आर्टिकल है हमारा वो है सक्षम पीढ़ी तैयार करने वाली शिक्षा नीति, यानी कि फिर से हमें एक आर्टिकल मिला है राष्ट्रीय शिक्षा नीति पर, और ये आर्टिकल लिखा है केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने, जो अभी हाल ही में शिक्षा मंत्री बने हैं। तो ये आठ, इन्होंने आठ जुलाई को पद संभाला था और उन्होंने ये बताया है कि चुनौतियां और चुनौतीपूर्ण और रोमांचक पद मुझे मिला है। यह अनु, अनुभूति केवल इस मंत्रालय के शानदार इतिहास को देखते हुए ही हो सकती है, अपितु राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के क्रियान्वयन के कारण भी है, क्योंकि 34 वर्ष के प्रतीक्षा के बाद ये जो नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति आई है, जिसे 21वीं सदी की पहली शिक्षा नीति कहा जा सकता है, तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। एनईपी 2020 काफ़ी आप कह सकते हैं कि संभावनाएं लेकर शिक्षा जगत में आया है, जिसका देश के शैक्षणिक परिदृश्य पर दूरगामी प्रभाव पड़ेगा। इसके आंतरिक बदलाव, इससे जो है वो आंतरिक बदलाव होगा और संसाधनों को बढ़ावा मिलेगा, जिससे भारत के भविष्य को नई दिशा मिलेगी और विश्व में उसकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी। आप चाहें तो कह सकते हैं कि गुणवत्ता, समानता, पहुंच और सामर्थ्य के सिद्धांतों पर तैयार की गई है। यह नीति हमारी सरकार के लिए एक मार्गदर्शक बन सकती है। अब यहाँ पर सबसे पहले एनईपी के बारे में जान लीजिए। एनईपी के बारे में आपको इसी चैनल पर कई बार बताया जा चुका है, एक अलग से वीडियो भी बना है, लेकिन जो लोग नए हैं, नए जुड़े हैं हमारे साथ, वो जान लीजिए। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी ये क्या है? देखिए, जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति है, भारतीय संविधान के चौथे भाग में उल्लिखित नीति निदेशक तत्वों में कहा गया है कि प्राथमिक स्तर के सभी बच्चों को अनिवार्य व निःशुल्क शिक्षा की व्यवस्था की जाए। 1948 1948 में डॉक्टर राधाकृष्णन की अध्यक्षता में विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग के गठन के साथ ही भारत में शिक्षा प्रणाली को व्यवस्थित करने का काम शुरू किया गया था। तो जो शिक्षा नीति है 2020, उसमें छात्रों के रचनात्मक सोच, तार्किक निर्णय और नवाचार की भावनाओं को प्रोत्साहित किया जाएगा। भाषाई बाध्यताओं को बाध्यताओं को दूर करने, दिव्यांग छात्रों के लिए शिक्षा को सुगम बनाने आदि के लिए तकनीक के प्रयोग को बढ़ावा दिया जाएगा। जो नई शिक्षा नीति 2020 है वो भारत सरकार द्वारा 29 जुलाई 2020 को घोषित किया गया था। सन 1986 में जारी की गई नई शिक्षा नीति के बाद भारत की शिक्षा नीति में यह पहला नया परिवर्तन है। यह नीति अंतरिक्ष वैज्ञानिक के कस्तूरी रंगन की अध्यक्षता वाली समिति की रिपोर्ट पर आधारित है। तकनीकी तौर पर अगर हम देखें तो स्वतंत्र भारत में अभी तक दो शिक्षा नीति लागू हुई हैं। पहली शिक्षा नीति 1968 में 1968 में लागू हुई थी, जबकि 1986 में दूसरी शिक्षा नीति लागू की गई थी, जिसका मूल्यांकन करते हुए उन्नीस सौ बानवे में 1992 में इसको संशोधन करके संशोधित शिक्षा नीति लागू की गई थी। अगर हम थोड़ा सा इसका इतिहास देखें शिक्षा नीति का, तो भारतीय संविधान के बारे में चौथे भाग में हमने उल्लेखित, ये मैंने आपको अभी बताया। और उन्नीस सौ बावन में लक्ष्मण स्वामी मुदलियार की अध्यक्षता में गठित माध्यमिक शिक्षा आयोग तथा 1964 में दौलत सिंह कोठारी की अध्यक्षता में गठित शिक्षा आयोग की अनुशंसाओं के आधार पर 1968 में शिक्षा नीति पर एक प्रस्ताव प्रकाशित किया गया, जिसमें राष्ट्रीय विकास के प्रति वचनबद्ध, चरित्रवान तथा कुशल पूर्वक युवक युवताओं को तैयार करने का लक्ष्य रखा गया। यानी कि जो 1968 की शिक्षा नीति है उसके लिए उन्नीस सौ बावन में लक्ष्मण स्वामी मुदलियार और 1964 में दौलत सिंह कोठारी की अध्यक्षता में समिति गठित की गई थी। अगर वहीं हम जो उसके बाद की शिक्षा नीति थी, मई 1986 में नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति लागू की गई थी, जो अब तक चल रही है। इस बीच राष्ट्रीय शिक्षा नीति की समीक्षा के लिए 1990 में आचार्य राममूर्ति की अध्यक्षता में एक समिति गठित की गई थी। उन्नीस सौ तिरानवे में प्रोफेसर यशपाल समिति का गठन किया गया। नई शिक्षा नीति 2020 भारत की शिक्षा नीति है, जिसे सरकार द्वारा 29 जुलाई को घोषित किया गया था और ये वैज्ञानिक के कस्तूरी रंगन की अध्यक्षता में किया गया था। तो यानी कि तीनों जो शिक्षा नीति है उसके अध्यक्ष आपको पता चल गए, समितियां पता चल गई।
आगे आर्टिकल में देखते हैं क्या लिखा गया है कि एनईपी 2020 की पहली विशेषता यह है कि इस नीति इस नीतिगत उपाय के माध्यम से समावेशी शिक्षा पर विशेष जोर देकर हम जो स्कूल से ही एक बच्चे के लिए आर्थिक सक्षम परिवेश सुनिश्चित करते हैं। एनईपी में सीखने की प्रक्रिया को रोचक बनाकर गुणवत्तापूर्ण शिक्षा से जोड़ा गया है। नई five plus three plus three plus four स्कूली शिक्षा प्रणाली के जरिए एक बच्चे को औपचारिक स्कूलों के लिए तैयार किया जाना है। अब ये five plus three plus three plus four क्या होता है, ये हम आर्टिकल के लास्ट में समझेंगे। दूसरी विशेषता पहली से ही जुड़ी हुई है कि कौशल और स्कूली शिक्षा पाठ्यक्रम संबंधी और पाठ्यक्रम के अलावा मानविकी और विज्ञान के बीच के वर्गीकरण को तोड़कर बहु विषयक वैचारिक समझ और आलोचनात्मक सोच को बढ़ावा दिया गया है। इसमें रचनात्मक संयोजक करने की पूरी संभावना है। एनडीईएआर समग्र शिक्षा स्कीम 2.0 में भी सहायता करेगी, जिसे अगले पाँच वर्षों के लिए बढ़ा दिया गया है। इसके लिए इस माह की शुरुआत में 2.94 लाख करोड़ रुपए के वित्तीय परिवेश परिव्यय की घोषणा की गई है। एक व्यापक कार्यक्रम में जो सरकारी और सहायता प्राप्त स्कूलों के प्री स्कूल से लेकर बारहवीं कक्षा तक के 11.6 लाख स्कूलों, 15.6 करोड़ से अधिक छात्रों और सत्तावन लाख शिक्षकों के लिए है। सभी बाल केंद्रित वित्तीय सहायता डीबीटी यानी कि डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के जरिए सीधे छात्रों को प्रदान की जाएगी। डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर क्या होता है? देखिए, इसके माध्यम से सरकारी, सरकार का कोई भी, सरकार की जो वित्तीय लाभ मदद, वित्तीय मदद होती है वो सीधे खाता धारक के खाते में जाती है, यानी कि आपके अकाउंट में सीधे वो पैसा आएगा, उसमें बिचौलियों का कोई रोल नहीं होता है। उच्च शिक्षा क्षेत्र के लिए एक एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट यानी कि एबी, एबीसी होगा, जो विभिन्न उच्च शिक्षण संस्थानों से अर्जित सभी शैक्षणिक क्रेडिट के डिजिटल स्टोरेज की सुविधा प्रदान करेगा ताकि उन्हें अंतिम डिग्री में शामिल किया जा सके। अब एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट के बारे में मेरे द्वारा एक वीडियो बनाया गया है, आप उसे देख सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एनईपी मूक बधिर छात्रों के लिए राष्ट्रीय और राज्य पाठ्यक्रम की सामग्री को भारतीय सांकेतिक भाषा में तैयार करने के मानवीकरण सहित शिक्षा के माध्यम के रूप में मातृभाषा, स्थानीय भाषा या क्षेत्रीय भाषा के लिए तीन भाषा नीति की भाषाई दक्षता के माध्यम से ज्ञान अर्थव्यवस्था तैयार करती है। यूनेस्को ने आईएसएल आधारित सामग्री पर विशेष ध्यान देते हुए प्रौद्योगिकी सक्षम समावेशी शिक्षण सामग्री के माध्यम से दिव्यांग व्यक्तियों की शिक्षा को सक्षम बनाने के लिए किंग सेजोंग साक्षरता पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का मानना है कि एनईपी 2020 विद्यार्थियों की उच्चतम दक्षता और कौशल को बढ़ाएगी। यह नीति विश्व स्तर की शिक्षा प्रणाली के इतिहास में सबसे अधिक परामर्श प्रक्रियाओं के बाद लाई गई है और भारत को ज्ञान आधारित अर्थव्यवस्था के शीर्ष पर पहुंचाने में हमारे नेतृत्व के संकल्प और दृष्टिकोण को दर्शाती है, जैसा कि हम अमृत महोत्सव या भारत की स्वतंत्रता के 75 वर्ष मना रहे हैं। अब वीडियो में जैसा बताया गया था आपको कि हम five plus three plus three plus four के बारे में जानेंगे। तो ये जो फाइव है इसमें जो बच्चे होंगे वो प्री में जो प्रेप में खेलते हैं या फिर किड्स जो बोला जाता है, प्ले ग्रुप बोला जाता है, तो तीन साल बच्चे प्ले ग्रुप में रहेंगे। उसके बाद पहली क्लास और दूसरी क्लास यानी कि तीन, चार और एक, ये पाँच टोटल हो गए, ये पाँच आया समझ में आपको? यानी कि प्ले ग्रुप तीन साल तक चलेगा, फिर पहली क्लास एक साल, फिर दूसरी क्लास एक साल, ये टोटल पाँच हो गया। उसके बाद तीसरी क्लास, चौथी क्लास और पांचवी क्लास, ये हम इस तीन में पढ़ेंगे, यानी बच्चे पढ़ेंगे। फिर जो दूसरा तीन है इसमें सिक्स्थ क्लास, सेवेंथ क्लास और एट्थ क्लास, ये इस तीन में पढ़ा जाएगा। इस फोर्थ में चार साल में नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ, इस तरीके से इसे विभाजित या कह सकते हैं इसका बंटवारा किया गया है। जो पहले सिर्फ टेन प्लस टू था, अब उसको five plus three plus three plus four कर दिया गया है। तो आई होप आपको ये समझ में आया होगा। नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं, खतरे की घंटी को सुनने की जरूरत, इन्वायरमेंटल पैनल। और ये आर्टिकल लिखा है अर्थशास्त्री डॉक्टर सुरजीत सिंह द्वारा। Environmental panel on climate change यानी आईपीसीसी की नई रिपोर्ट मानव जगत के लिए एक चेतावनी है कि अब भी समय है जब धरती के बढ़ते तापमान को रोकने के लिए एकजुट हुआ जा सकता है। आज यह हमारी जरूरत नहीं बल्कि एक अनिवार्यता भी है। पिछले कुछ महीनों में धरती के अलग-अलग हिस्सों में लोगों ने प्रकृति के जिस रौद्र रूप को देखा वह अप्रत्याशित नहीं है, बल्कि मानव के अनियोजित विकास के प्रति प्रकृति की नाराजगी है। यह मानव जाति के लिए एक खतरे की घंटी के समान है। रिपोर्ट बताती है कि अप्रत्याशित जलवायु परिवर्तन का प्रमुख कारण ग्लोबल वार्मिंग है, जिसके जिम्मेदार मानव निर्मित कारक ही हैं। जलवायु परिवर्तन के कारण मौसमी घटनाओं में वृद्धि के साथ-साथ वर्षा के बदलते पैटर्न ने स्थिति को और जटिल बना दिया है। तो सबसे पहले ग्लोबल वार्मिंग क्या होती है वो जान लेते हैं। पृथ्वी लगातार गर्म हो रही है। क्लाइमेट चेंज का मतलब ही है कि पृथ्वी के तापमान में होने वाला बदलाव। ग्लोबल वार्मिंग की जो है वो ग्रीन हाउस गैस की वजह से पृथ्वी के एवरेज सरफेस तापमान में होने वाली वृद्धि को ही ग्लोबल वार्मिंग कहा जाता है। ग्लोबल वार्मिंग या वैश्विक तापमान बढ़ने का मतलब है कि पृथ्वी लगातार गर्म होती जा रही है। वैज्ञानिकों का कहना है कि आने वाले दिनों में सूखा बढ़ेगा, बाढ़ की घटनाएं बढ़ेंगी और मौसम का मिजाज बुरी तरह बिगड़ता हुआ दिखेगा। इसका असर दिखने भी लगा है। ग्लेशियर पिघल रहे हैं और रेगिस्तान पसरते जा रहे हैं, यानी कि बढ़ते जा रहे हैं। अब आर्टिकल में यह बताया गया कि अरब सागर की तुलना में बंगाल की खाड़ी में अधिक चक्रवात आते हैं, परंतु 2001 से 19 तक अरब सागर में बावन प्रतिशत अधिक चक्रवात आए हैं। बंगाल की खाड़ी में आने वाले चक्रवातों में आठ प्रतिशत की कमी आई है। चक्रवातों में आने की आवृत्ति में भी 80 प्रतिशत की वृद्धि हुई है। इसमें हवा में अधिक नमी हो जाने के कारण बारिश की मात्रा एवं आवृत्ति भी बढ़ जाती है। तो यहाँ पर जानते हैं चक्रवात क्या होता है। देखिए, चक्रवात घूमती हुई वायु राशि का नाम है। उत्पत्ति के क्षेत्र के आधार पर चक्रवात के दो भेद हैं, उष्णकटिबंधीय चक्रवात या वल्कियकल चक्रवात तथा दूसरा है बहिष्कोणकटिबंधीय चक्रवात या शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात। आप समझ गए, ये दो तरीके से होते हैं। ये वायु संगठन या तूफान है जो उष्ण कटिबंध के में तीव्र और अन्य स्थानों पर साधारण होते हैं। विकास की अंधी दौड़ में मानव ने प्रकृति संतुलन को बिगाड़ दिया है। औद्योगिकरण, शहरीकरण एवं वनोन्मूलन यानी कि वनों का जो कटाव हो रहा है उसके कारण अधिक कार्बन उत्सर्जन में बीसवीं सदी में पृथ्वी का तापमान दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस बढ़ा है, जिसमें दशमलव छह डिग्री सेल्सियस पिछले तीन दशकों में बढ़ा है। आईपीसीसी की रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि 2030 से 2040 के बीच औसत वैश्विक तापमान डेढ़ डिग्री सेल्सियस की सीमा को पार कर जाएगा। विश्व की कुल कार्बन डाइऑक्साइड का 28 प्रतिशत चीन, 15 प्रतिशत अमेरिका, 7 प्रतिशत भारत और 5 प्रतिशत रूस उत्सर्जित करने का काम करता है। कार्बन उत्सर्जन की दर को यदि नहीं रोका गया तो पृथ्वी का तापमान 2 डिग्री सेल्सियस बढ़ तक बढ़ने में जलवायु परिवर्तन पर बहुत भयंकर प्रभाव पड़ सकता है। शीतोष्ण या भूमध्य रेख भूमध्य रेखीय क्षेत्रों की तुलना में ठंड क्षेत्र तेजी से गर्म हो रहे हैं। पिछले 60 वर्षों में अलास्का लगभग 3 डिग्री फ़ारेनहाइट गर्म हो गया है। साइबेरिया में लैपटेव सागर लगभग बर्फ मुक्त हो चुका है।
तो यहाँ पर शीतोष्ण कटिबंध के बारे में जान लीजिए। शीतोष्ण कटिबंध या समशीतोष्ण कटिबंध उष्ण कटिबंधीय और शीत कटिबंध के बीच का क्षेत्र कहलाता है। इस क्षेत्र की विशेषता यह है कि यहाँ गर्मी और सर्दी के मौसम में तापमान में अधिक अंतर नहीं होता है। भूमध्य सागरीय बेसिन ईरान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान, तुर्की, अलास्का और उत्तर पश्चिमी संयुक्त राज्य अमेरिका के अन्य हिस्सों, पूर्व वाशिंगटन, पूर्वी ओरेगन और दक्षिण इडाहो और रूसी दक्षिण पूर्वी क्षेत्र के आसपास के क्षेत्रों में बहुत छोटे क्षेत्रों में जलवायु के रूप में इसे वर्गीकृत किया जाता है, यानी कि ये शीतोष्ण कटिबंध के क्षेत्र में आते हैं। नेचर पत्रिका में प्रकाशित एक लेख के अनुसार 2 डिग्री सेल्सियस तापमान में वृद्धि होने की स्थिति में बर्फ मुक्त ग्रीष्मकाल 20 गुना अधिक होने के आसार हैं। 2050 तक दक्षिण पूर्व संयुक्त राज्य अमेरिका में 32.2 डिग्री सेल्सियस से अधिक तापमान के 40 से 50 दिनों का अतिरिक्त अनुभव होने की उम्मीद है। आज हम भले ही जलवायु परिवर्तन के छोटे प्रभाव से प्रभावित हो रहे हैं, लेकिन यदि समय रहते इस विषय पर गंभीरता से नहीं सोचा गया तो सभ्यता को विनाश के मुहाने तक ले जाएंगे, जहां सिर्फ महामारियां और विनाश ही देखने को मिलेगा। थर्ड आर्टिकल है बेसुरा रुदन, वही विपक्ष और संसद। इस आर्टिकल को नहीं देखेंगे क्योंकि पहली ही न्यूज़ इसी से रिलेटेड थी। अब आते हैं इंटरनेशनल पेज पर। क्वाड की बैठक में ताइवान गलियारे पर चर्चा। चीन के आक्रामक व्यवहार के खिलाफ चार देशों अमेरिका, भारत, जापान, ऑस्ट्रेलिया के गठबंधन क्वाड की कूटनीतिक सक्रियता बढ़ती जा रही है। गुरुवार को इस गठबंधन के तहत चारों ओर चारों देशों के विदेश मंत्रालय के अलावा अधिकारियों की बैठक हुई। बैठक के केंद्र में चीन से जुड़े मुद्दों मुद्दे ही रहे। क्वाड की बैठक में हिंद प्रशांत क्षेत्र की स्थिति और वहां चीन के वर्चस्व को लेकर चर्चा होती रही, लेकिन इस बार ताइवान गलियारे का मुद्दा भी खास तौर पर उठा। ताइवान गलियारे वैसे तो हिंद प्रशांत क्षेत्र का ही हिस्सा है, लेकिन अमेरिकी विदेश मंत्रालय ने अपनी विज्ञप्ति में पहली बार इसका जिक्र कर चीन को संकेत दिया है कि क्वाड के देश ताइवान के मुद्दे को लेकर भी मुखर होंगे। चीन की तरफ से इस पर प्रतिक्रिया आने की संभावना है। तो ये आज का यानी 13 अगस्त 2021 का Dainik Jagran का राष्ट्रीय संस्करण था। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप कमेंट बॉक्स के माध्यम से ज़रूर बताइएगा, या फिर इस वीडियो में आपको और कौन से सुधार चाहिए आप कमेंट बॉक्स के माध्यम से बता सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।